वे फागुन महीना कैसे माने गमन।
आखिर वाइट वाइट लहंगा रिलीज हो गया है पवन सिंह का पहला होली सॉन्ग और आपको बता दें इसकी बातें जिसने सभी के दिल को छुआ है बड़े अनोखे अंदाज में। जी हाँ, ये गाना आपको पवन सिंह और Smirty Sinha की जोड़ी के लिए भी देखना चाहिए। बहुत ही प्यारी और बहुत ही अच्छी जोड़ी लग रही है। साथ ही साथ आपको हम यहाँ ये बता दें कि आगे इस गाने के बारे में बात करेंगे, बहुत सारी खूबियों के बारे में बात करेंगे और ये भी बताएंगे कि क्यों पवन सिंह के इस गाने से ज़्यादा पवन सिंह के दूसरे गाने का इंतज़ार हमारी जनता जनार्दन को है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को और आपको बताते हैं कि ये गाना अगर आपने पवन सिंह का नहीं देखा है तो भाई देखिए, क्योंकि काफ़ी ज़बरदस्त गाना है, बॉलीवुड स्टाइल में शूट हुआ गाना है और अच्छे से लोकेशन में इस गाने को शूट किया गया है। और आपको ये भी बता देते हैं कि गाने में पवन सिंह बहुत ही अलग अंदाज में आपको दिखेंगे, पहले से काफ़ी हैंडसम भी दिख रहे हैं। साथ ही पवन सिंह अपने आप को दिन पे दिन फिट करते जा रहे हैं, इन्हें ऐसे ही भोजपुरी का सलमान खान नहीं कहा जाता। खैर, बात अगर आप गाने के बोल की कर लेंगे तो हाँ, ये बात और है कि इतना कैची गाने का बोल नहीं है, लेकिन ये सुनने में इतना बेहतरीन और देखने में इतना लाजवाब है कि इसे देखते और सुनने का मन करता है। कुछ गाने ऐसे होते हैं जो तुरंत पकड़ में आ जाते हैं, कुछ गाने ऐसे होते हैं जिन्हें बार-बार सुनने का मन करता है। तो ये गाना और इसका पिक्चराइजेशन दोनों एक दूसरे के मेल में है, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि ये जो कॉम्बिनेशन है बेजोड़ है, गाने का प्लस पिक्चराइजेशन का। साथ ही साथ साथ ही साथ इस गाने को लेकर पवन सिंह ने काफ़ी एहतियात बरता है। अगर आपने और भी प्रीवियस पवन सिंह के सॉन्ग देखे होंगे और ये सॉन्ग देख रहे हैं तो आपको कुछ चेंज ज़रूर नज़र आया होगा। चेंज बोल के हैं, चेंज ये कि कोई भी ऐसी चीज़ ना की जाए जो वल्गर लगे। पर्दे पर वल्गरिटी को उन्होंने काफ़ी दरकिनार किया है इस गाने में। साथ ही आपको बता देते हैं कि इस गाने को लेकर लोगों में जितना क्रेज़ है उससे कहीं ज़्यादा क्रेज़ लोगों में शिल्पी राज और पवन सिंह के गाने को लेकर है। जी हाँ, विजय चौहान, शिल्पी राज और पवन सिंह का गाना जो श्वेता महारा पे पिक्चराइजेशन हो रहा है और जो होली में ये सेकंड सॉन्ग होगा जो शूट हो चुका है, जिसकी एडिटिंग स्टार्ट है, इस गाने को लेकर लोग काफ़ी एक्साइटेड हैं। वैसे आपको बता दें, बनारस में कल पवन सिंह ने अपना तीसरा गाना भी कंप्लीट कर लिया है, लेकिन दूसरे गाने का इंतज़ार इसलिए है क्योंकि आजकल शिल्पी राज की आ, के आवाज़ का दीवाना कौन नहीं है, सभी हैं। तो सब ये चाह रहे हैं कि पवन और शिल्पी राज का जो कॉम्बिनेशन है वो कितना तगड़ा होने वाला है। तो हम, आप और या जितने भी लोग हैं सभी इस गाने को का वेट तो कर रहे हैं, लेकिन भाई उनके फर्स्ट सॉन्ग जो रिलीज़ हुआ है उसके लिए भी पवन सिंह को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि बहुत ही बेहतरीन सॉन्ग है और आप लोगों ने अभी नहीं देखा है तो देख लीजिए, शुभ लाभ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर रिलीज़ हो चुका है ये गाना। इस गाने से जुड़ी हर अपडेट हम आपको पूरी तरह से देते रहेंगे। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।